दोस्तों, Bihar में डेरी फॉर्म खोलने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इसका ऑनलाइन अप्लाई करने का जो तिथि है वो जारी हो चुका है। साथ ही मैं आपको बता दूं, इस योजना के तहत इस बार काफ़ी ज़्यादा पैसा जारी किया गया है, जो 25 करोड़ 45 लाख रुपए इसमें जारी किए गए हैं। इस योजना के तहत सरकार चाह रही कि लोग जो है गाय का जो डेरी फॉर्म होता है उसे खोले, जिससे दूध का उत्पाद बढ़े और लोगों को रोजगार भी मिले। सरकार बता रही कि इस योजना के तहत लगभग 5000 लोगों को रोजगार भी मिलने वाला है। तो पूरी जानकारी मैं इस योजना के बारे में बताऊंगा कि इस योजना के लिए कब से कब तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास डॉक्यूमेंट क्या होने चाहिए, आपकी उम्र क्या होनी चाहिए, सरकार कितने पैसे आपको अनुदान दे रही है और कैसे अप्लाई प्रक्रिया पूरी होगी, सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा, तमाम जानकारी मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। बस इसके लिए video को अंत तक देखना है, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर देना है। ऐसे लगातार अपडेट के लिए चैनल को जरूर Subscribe कर ले, ताकि आगे भी जो भी इस प्रकार की अपडेट होगा मैं देने का काम करूंगा। हमारे साथ Whatsapp Channel, Telegram से जुड़िए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। वहां पर बहुत सारे अपडेट मैं आपको देता रहता हूं, जो भी सरकार की योजनाएं होती है उसके बारे में मैं बताता हूं। आइए फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी जानकारी डिटेल में आपको बताते हैं।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे हमारे सामने एक पेपर कटिंग है जिसमें ऑफिशियल तौर पर पूरी जानकारी दे दी गई है। जैसे इस योजना के लिए आवेदन जो आपके स्टार्ट हो रहे हैं वो 15 अगस्त से शुरू होगी, जो कि बिल्कुल ऑनलाइन माध्यम से आवेदन रहेंगे। इस योजना के तहत जो पैसे जारी की गई है 25 करोड़ 45 लाख रुपए जारी किए गए हैं। इस योजना के तहत पूरे Bihar में करीब जो है 1428 डेरी फॉर्म जो है खुलने वाले हैं, जिससे 5000 लोगों को जो है इससे रोजगार मिलने वाले हैं। आइए पूरी जानकारी बताते हैं इसमें क्या कुछ बताया गया है। देखिए, ये खोलने से होगा ये कि अपने राज्य में सालाना जो है एक करोड़ पच्चीस लाख सतहत्तर हजार लीटर दूध की बढ़ोतरी होगी। अब इतना दूध जब बढ़ोतरी होगी तो फिर राज्य के जो इनकम है वो भी बढ़ेगी, बहुत सारे लोगों को इसमें रोजगार भी मिलेंगे। सरकार की ये लक्ष्य है। पूरी डिटेल जानकारी यहाँ पर इन्होंने बताया कि राज्य भर में 1428 डेरी फॉर्म खुलेगी। इससे प्रत्यक्ष रूप से 5000 युवक युवतियों को रोजगार मिलेगा, जबकि राज्य में सालाना एक करोड़ पच्चीस हजार सात सौ सतहत्तर नौ सौ लीटर दूध की जो है बढ़ोतरी होगी। इसके लिए विभाग के ओर से जो पोर्टल खोली जा रही है 15 अगस्त से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। इसमें दो प्रकार के जो है अप्लाई करने की प्रोसेस रहेगी। पहला रहेगा दो या चार देसी गाय डेरी फॉर्म आप खोल सकते हैं। जैसे जो लोग चाहेंगे दो गायों को वाला डेरी फॉर्म खोलना तो वो भी खोल सकते हैं। किसी के पास अगर ज़मीन है वो चाहे तो चार देसी गाय वाले फॉर्म भी खोल सकते हैं। अब इसके लिए मैं बताऊंगा कि कितने पात्रता होनी चाहिए, आपकी उम्र क्या होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट क्या होनी चाहिए, वो सभी जानकारी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, आप अंत तक बने रहें। इसके अलावा बताया गया कि डेयरी फॉर्म खोलने के लिए सरकार की ओर से सब्सिडी मिलेगा, शेष राशि जरूरतमंद लाभुकों को ऋण के रूप में उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब कि ये जो राशि तय की गई है जो कि 25 करोड़ 45 लाख के अप्रॉक्स में, इसमें क्या है कि सरकार सब्सिडी देगी, मतलब पूरा पैसा ये नहीं है कि गाय फॉर्म खोलने के लिए आपको सरकार देगी, इसमें कुछ प्रतिशत सरकार आपको देगी, बाकी कुछ पैसा आपको लगाकर खोलने होंगे। बाकी बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो पैसा नहीं लगा पाएंगे, जिनके पास पैसा नहीं है इन कारण से, तो वैसे लोगों को सरकार जो है यहाँ पर ऋण यानी लोन भी आपको उपलब्ध करवाएगी इसी योजना के तहत, क्योंकि सरकार ने इसका बजट दे दिया है पच्चीस करोड़ पैंतालीस लाख तिरपन हजार पाँच सौ पैंतीस रुपये जो है इसके लिए जारी कर दी है। अब इसमें बताया गया कि दो और चार देसी गायों का जो फॉर्म है इसमें खोली जाएगी। अब इसमें मैं पहले कुछ चीज़ों को बता देता हूं कि कैसे आपको पैसा देने होंगे, कितने पैसे देने होंगे, साथ में जो है आपकी उम्र क्या होगी, डॉक्यूमेंट क्या होगी, इसके बारे में समझिए। यहाँ पर इन्होंने बताया खुद पैसे लगाने वाले को सब्सिडी का जो लाभ है वो मिलने वाले हैं। यहाँ पर बताया गया कि अधिक दूध देने वाली जो उन्नत नस्ल की गाय होती है, सरकार वैसे गाय आपको उपलब्ध करवाएगी जिससे दूध आप ज़्यादा से ज़्यादा निकाल सकते हैं। ये गाय अपने राज्य के बाहर की होगी, ये ध्यान रखिएगा। इस योजना के लिए अप्लाई करने के लिए आपकी मिनिमम उम्र 18 साल होगी और अधिकतम की बात करें तो 55 वर्ष से अधिक आयु नहीं होनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। इस योजना का लाभ एस सी एस टी और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो लाभुक है उनको दिए जाएंगे, उनको 25% और सामान्य वर्ग के जो लाभुक होंगे उनको 50% की जो राशि है वो आपको खुद लगाने होंगे। मतलब क्या है कि सीधा समझिए कि अगर एस सी एस टी अत्यंत पिछड़ा वर्ग के है तो सरकार 75% आपको सब्सिडी देगी, 25% रुपया आप अपना लगाएंगे। कोई अगर जनरल वाले होंगे तो जनरल वालों को 50% राशि सरकार देगी, 50% की राशि जो है आपको खुद लगाना होगा। अब यहाँ पर इन्होंने बताया है कि दोनों स्थिति में लाभुकों को योजना का जो लाभ है वो मिलेगा। या तो आप चाहे तो चार देसी गायों वाले जो है डेयरी फार्म खोल सकते हैं, इसके लिए 25 डेसिमल जो है आपके पास ज़मीन होनी चाहिए, या लीज पर भी आप लेकर चाहे तो खोल सकते हैं। अब इसमें चयन प्रक्रिया कैसे होगा, तो देखिए इसमें इन्होंने बताया कि पहले आओ पहले पाओ के तर्ज पर इस योजना का बेनिफिट मिलेगा। मतलब क्या है कि जो लोग जितना जल्दी आवेदन करेंगे उतना जल्दी सिलेक्शन के चांसेस आपकी बन जाएंगे। तो जैसे ही अप्लाई का लिंक एक्टिव होगा आप जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। मैं इसका वीडियो ला दूंगा कि कैसे इसका फॉर्म आपको भरना है, स्टेप बाय स्टेप सभी प्रोसेस बता दूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो। वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ, तमाम गांव के ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि जो लोग इस प्रकार का चाहते हैं कि फॉर्म खोलना, गाय का डेयरी फॉर्म खोलना, तो उनके लिए सुनहरा मौका है। अब इसमें इन्होंने बताया कि दो गायों के लिए जो है अगर आप फॉर्म खोलना चाहते हैं तो इसके लिए 1133 लोगों का इसमें चयन होगा। वही चार गायों वाले अगर कोई फॉर्म खोलना चाहते हैं तो उस वैसे लोगों का जो सिलेक्शन होगा ये दो सौ पंचानवे लोगों का ये खुलने वाला है। और ये पहले आओ पहले पाओ के तर्ज पर इसका जो लाभ है आपको मिलेगा। पहले से आवेदन जो किए हुए लोग हैं और जिनको इसका लाभ जो है नहीं मिला है तो उन लोगों को भी इसमें रखा जाएगा, उन लोगों को भी बेनिफिट मिलेगा। बाकी अनुदान के बारे में मैंने बताया है कि 75% इन एस सी एस टी अत्यंत पिछड़ा वर्ग को है और सामान्य कैटेगरी के लोगों को जो है 50% की जो बेनिफिट है वो आपको दी जाएगी। तो ये इसका ओवरऑल पूरी जानकारी इसमें बताई गई है जिसके बारे में मैंने बताया। अब जब भी इसका अप्लाई स्टार्ट होगा आप हमारे official website online update S T M dot in पर आएंगे, सरकारी योजना में मिलेगा, सरकार दे रही है डेयरी फॉर्म खोलने के लिए 75% अनुदान, इस वाले लिंक को खोलेंगे तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है। पेपर कटिंग मिलेगा जिसको देख सकते हैं और भी जो जानकारी है जिसको आप यहाँ से हासिल कर सकते हैं, जो कि मैंने हर एक जानकारी आपको बताया है। बाकी यहाँ पर अप्लाई का लिंक है, लिंक जैसे ही एक्टिव होगा फिर आपको यहीं पर अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं। हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़ कर रहिए, वहाँ भी मैं लिंक आपको उपलब्ध करवा दूंगा।
दोस्तों अभी आपने देखा इस योजना के बारे में, आपने हर एक जानकारी डिटेल में समझा होगा। बाकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, मेरे वेबसाइट पर भी जाकर आप सम, आ, सभी जानकारी समझ सकते हैं। अप्लाई का लिंक भी आपको वहीं पर मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप हमें पूछ सकते हैं कमेंट कर कर। इस वीडियो को शेयर कीजिए सभी लोगों के साथ, सभी ग्रुपों में, ताकि और भी लोगों को इस योजना के बारे में जानकारी मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।